वेस्ट इंडीज और इंग्लेंड के बीच का एक रचनात्मक मैच और ये गया वेस्ट इंडीज के नाज़ा टॉस जीतकर कप्तान स्टफानी टेलर ने पहले बल्ले बाजी करने का फैसला लिया वेस्ट इंडीज के ओपनर्ज ने टीम को एक बहुत अच्छी शुरुवात दी इंग्लेंड को जरूरत थी ब्रेक्ट्रूस की 17th ओवर में सोफी एकलस्टन बोलिंग करने आई उसके बाद आया बड़ा विकेट कप्तान स्टफानी टेलर का उन्होंने इस मैच में केशिया नाइट का भी विकेट चटकाया इस प्रकार सोफी एकलस्टन ने वो तीन विकेट चटका कर इंग्लेंड को वो मोमेंटम दिया जिसकी टीम को जरूरत थी बाद में इनिंग्स की सारी जिम्मेदारी आई शिडीन नेशन और शिमेन कैमबल कर उन्होंने एक बहुत अच्छी सांचेदारी निभाई जिसके चलते वेस्ट इंडीज ने 225 का टारगेट इंग्लेंड के लिए तैय कर दिया जिस प्रकाल से वेस्ट इंडीज ने अपना पहला मैच खेला था उससे ये बाद जाहिर थी कि ये मैच और ये चेस दोलों ही इंग्लेंड के लिए आसान नहीं होने वाला था इंग्लेंड की ओपनर लॉरन विंट्फिल हिल जल ही पविलियन के और लोटी जब डियांडरा डॉटिन ने एक बहुत ही भेतरीन कैच पकड़ा उसके बाद एक और से विकेट्स गिरते रहे पर टैमी बोमेंट पिच पर डटका खड़ी रही जब वे भी पेविलियन के और लॉटी तो डानी वायट और सोफिया डंकली ने टीम की सारी जिम्मेदारी संभाली उन दोनों की विकेट्स के बाद केट क्रोस और सोफी एकल्स्टन ने अंत में सांचेदारी निभाल कर इंग्लेंड को जीत दिलाने की कोशिश की पर वेस्ट इंडीज के बोलर्स के प्रदर्शन के चलते उन्होंने ये मैच साथ रनों से जीत लिया मैच में शमीलिया पॉनल ने तीन विकेट्ट शक्का है वही खेले मैथ्यूज और अनिसा मोहमद ले दो विकेट्ट शक्का है ये की जानकारी वेस्ट इंडीज और इंग्लेंड के मैच के बारे में विमिन्स प्रिकेट्ट से रिलेटेड सारी जानकारी के लिए आप जुड़े रहे हैं विमिन्स प्रिक्ट जोन के साथ